हेलो एवरीवन, मैं आपकी होस्ट अनन्या और आप देख रहे हैं Wonderfullgarden. दोस्तों, आज की वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। I hope आज की वीडियो भी आपको ज़रूर पसंद आएगी। दोस्तों, अगर आपने पुदीना लगाया हुआ है और बहुत जल्दी जल्दी आपका पुदीने की जो सोइल है वो सूख जाती है, आपका पुदीना ख़राब हो जाता है, उनकी लीफ सूखने लग जाती है, लास्ट टाइम तक आते आते आपका पुदीना बिल्कुल भी नहीं बचता है, तो ये वीडियो आपके लिए पूरे वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। और इस वीडियो में मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जिससे कि आप अपने पुदीना को हेल्दी और हरा भरा रख सकते हैं। पूरी समर आपके गार्डन में पुदीने की भरमार हुई रहेगी। छोटी छोटी कटिंग से भी ये बहुत ईजिली ग्रो हो जाता है। इसके ऊपर भी दोस्तों मैंने एक वीडियो डाली हुई है किस तरीके से आप पुदीना को ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों चलो ज़्यादा देर ना करते हुए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। I hope आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आने वाली है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। देखिए दोस्तों, कुछ टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी। और दोस्तों ये वही पुदीना है जो मैंने कटिंग के साथ आपको लगा करके दिखाया था। अब मैंने इसको पॉट में शिफ्ट कर दिया है। इसके ऊपर मैंने वीडियो नहीं बना पाई, समय ही नहीं मिला, लेकिन कोई बात नहीं। अब मैं आपको वो टिप्स बताने वाली हूँ जिससे कि पूरी समर आपके गार्डन में पुदीना इसी तरीके से हरा भरा रहेगा। आइए दोस्तों चलते हैं अपने पहले पॉइंट की तरफ। पुदीना आपका बहुत ज़्यादा हेल्दी है और बहुत ही ज़्यादा उसकी जो लीफ है वो लश ग्रीन है, लेकिन आपका जो पुदीना है वो ग्रोथ ही नहीं कर रहा, आगे की साइड बढ़ ही नहीं रहा है। तो इसके लिए आप क्या करें दोस्तों, अगर ऐसा है तो आप अपने प्लांट को वर्मी कंपोस्ट दीजिए लिक्विड में करके, तो आप देखेंगे कुछ समय बाद आपके जो प्लांट है वो बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा और बहुत ज़्यादा बुशी भी हो जाएगा। चलते हैं अपने दूसरे पॉइंट की तरफ। दोस्तों जैसे जैसे समर बढ़ती जाती है वैसे वैसे हमारा पुदीना ख़राब होने लग जाता है। तो इसका सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि आप अपने पुदीने में हल्का सा मॉइस्चर बना करके रखें। अगर आपको दो टाइम भी पानी देना पड़े पुदीने में तो आप दीजिए, ये हल्की सी नमी पसंद करता है। ज़्यादा सूखी सोइल अगर आप रखेंगे तो पुदीना बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा, तो आप हल्का सा इसमें नमी बना करके रखें। चलते हैं अपने तीसरे पॉइंट की तरफ। दोस्तों कभी भी पुदीने को हमें पूरे तेज़ धूप में नहीं रखना चाहिए। हमेशा पुदीने को ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे इसे ठंडक मिले और बहुत प्यारी सी ब्राइट लाइट मिले। चाहे तो ग्रीन नेट के नीचे या ऐसे बड़े-बड़े प्लांट्स के नीचे भी आप इन्हें रख सकते हैं, या फिर ऐसी जगह रखिए जहाँ पे इसे नौ बजे तक की अच्छी खासी धूप मिले, क्योंकि आने वाले समय में बहुत तेज़ गर्मियाँ पड़ने वाली हैं और उसके बाद आपके प्लांट पे प्रॉपर प्यारी सी सनलाइट बनी रहे तो आपका प्लांट कहीं नहीं जाने वाला, बहुत अच्छे से ग्रोथ भी करेगा और आपके प्लांट की सोइल भी जल्दी जल्दी नहीं सूखेगी। अब चलते हैं दोस्तों अपने चौथे पॉइंट की तरफ।
गाइस, अगर आपका प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा है या थोड़ी-थोड़ी भी ग्रोथ कर रहा है तो आप सबसे पहले अपने प्लांट की ऊपर की जो कुछ-कुछ लीफ हैं वो आप निकालते रहें। आप अपने काम में भी उन लीफ को ले सकते हैं। हालाँकि पुदीना बहुत ज़्यादा गर्मी के समय में ठंडा होता है, इसकी शिकंजी वगैरह भी आप बनाकर पीते हैं तो बहुत ही ज़्यादा रिलीफ देगा। इसीलिए आप ये ना सोचें कि अगर आप पुदीना कट करेंगे तो देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। जितना हो सके पुदीने की बड़ी-बड़ी लीफ आप कट करते रहें या ऊपर से थोड़ी-थोड़ी आप इनकी कटाई छटाई करते रहें। जितनी ज़्यादा आप कटाई छटाई करेंगे उतना ही ज़्यादा आपका पौधा ग्रो करेगा, बहुत ज़्यादा न्यू न्यू ब्रांचेस निकालेगा। जितनी ज़्यादा इसमें ब्रांचेस निकलेंगी उतना ही ज़्यादा आपका प्लांट बुशी बनेगा और देखने में बहुत ज़्यादा प्यारा भी होगा। बात करते हैं दोस्तों अपने पांचवें पॉइंट की। तो हमेशा दोस्तों कंटेनर का खास ख्याल रखें, क्योंकि पुदीना जो होता है उनकी रूट्स ज़्यादा डीप नहीं जाती हैं। कभी भी पुदीने के लिए बड़ा गहरा पोट नहीं लेना चाहिए। जब भी आप इनके लिए पोट लें तो थोड़ा सैलो पोट लें जो कि फैला हुआ रहता है। जितना फैला पोट लेंगे उतना ही ज़्यादा आपका प्लांट आगे की साइड ग्रोथ करेगा, क्योंकि इनकी न्यू न्यू ब्रांचेस निकलती हैं और अलग-अलग इनमें ग्रोथ भी होती रहती है। आपको पता है हर एक नोड से इसमें रूट्स निकल निकल रूट्स निकलती है और जहाँ से भी इनमें रूट्स निकलती है वहीं ये सोइल में अटैच होती है इनकी रूट्स और एक नया प्लांट्स हमारा बन जाता है। इसीलिए इनके लिए हमें शैलो पोट का ही इस्तेमाल करना चाहिए। जितना ज़्यादा आप बड़ा और शैलो पोट लेंगे उतना ही ज़्यादा आपका प्लांट ग्रोथ करेगा। और हमेशा दोस्तों ध्यान रखें कि नमी बनाकर रखें, क्योंकि दोस्तों अगर इसमें जब भी नमी की कमी होती है तभी आपका पुदीना सूखेगा, ख़राब होगा। अब चलते हैं दोस्तों अपने छठे पॉइंट की तरफ। अभी मैंने आपको बताया कि पुदीने में नमी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नमी का मतलब है सिर्फ इतनी नमी कि उसकी जड़ हल्की सी गीली रहे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप ओवर वाटरिंग कर दें। आप जानते हैं इनकी स्टेप पे भी ऑलरेडी पानी रहता है, ज़्यादा ओवर वाटरिंग की वजह से आपका पुदीना गल के ख़राब हो जाएगा। सिर्फ उतना ही पानी देना है जितने की इसे ज़रूरत है। अगर आपने मॉर्निंग में पानी दिया है और आप शाम को देखते हैं इसमें हल्की सी नमी है तो फिर आप अवॉइड करें, आप बिल्कुल भी इसको पानी ना दें। लेकिन सोइल बिल्कुल सूखी नज़र आ रही है तो आप फिर अपने पुदीने को पानी ज़रूर दें। दोस्तों अगर आप पानी का बैलेंस बना के रखते हैं तो आपका पुदीना कहीं जाने वाला नहीं है, बहुत ही ज़्यादा आपके गार्डन में ग्रोथ करेगा। अब चलते हैं दोस्तों अपने सातवें पॉइंट की तरफ। दोस्तों आप कंटिन्यू अपने प्लांट्स को पानी देते हैं, जब भी आप देखते हैं सोइल सूखी हुई है तभी आप पानी देते हैं, उसके बावजूद भी पानी देते देते भी आपकी सोइल बार बार सूख रही है तो इसके लिए आप करें दोस्तों कि आप अपने पॉट में थोड़ी सी कोकोपीट डाल दें या कोकोपीट की एक लेयर बना दें, क्योंकि कोकोपीट हल्का सा मॉइस्चर होल्ड करके रहता है और कोकोपीट ठंडी भी रहती है और आपके जो प्लांट है उसमें हल्की सी नमी भी बनी रहेगी, बार बार सोइल भी नहीं सूखेगी।
हमारा पुदीना कहीं जाने वाला नहीं है। थोड़ी सी केयर और टिप्स आप अगर फॉलो करते हैं तो आपके गार्डन से पुदीना कहीं नहीं जाएगा। या फिर दोस्तों अभी आप पुदीना लगाने की सोच रहे हैं या लगाना चाह रहे हैं तो आप एक काम ज़रूर करें, आप जब भी इनकी सोइल तैयार करें उसमें थोड़ा सा आप कोकोपीट भी ज़रूर मिलाएं और सैंड की मात्रा भी ज़रूर रखें। सैंड ज़्यादा पानी रुकने नहीं देता और कोकोपीट हल्का सा मॉइस्चर को होल्ड करके रखता है। अगर आप इस तरीके का सोइल बना के लगाएंगे तो आपके प्लांट की जो सोइल है उसमें हल्की सी नमी बनी रहेगी, बार बार सोइल नहीं सूखेगी, चाहे कितनी भी तेज़ गर्मी क्यों ना हो, और आप बार बार पानी देने से भी बचेंगे। इससे दोस्तों आपका प्लांट भी हेल्दी रहेगा और हल्की सी आपके प्लांट में नमी बनी रहने के साथ साथ दोस्तों इसकी कटिंग टूनी वगैरह भी करते रहें, जिससे कि आपका प्लांट बहुत जल्दी जल्दी न्यू न्यू ब्रांचेस निकालें और इनकी बहुत ज़्यादा भर के ग्रोथ हो। दोस्तों अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हैं तो I hope आपका जो पुदीना है वो आपके गार्डन से कभी भी नहीं जाएगा, बहुत ज़्यादा इनकी पुदीने की ग्रोथ होगी। और अपने पुदीने के साथ हमेशा बने रहें, एक नज़र अपने प्लांट पर ज़रूर बना करके रखें। दोस्तों जब हम एक नज़र अपने प्लांट पे बना के रखते हैं तो हमें पता रहती है कि हमारा प्लांट किस कंडीशन से गुजर रहा है, उसको किस चीज़ की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप प्लांट को लगा करके भूल जाएंगे तो आपका प्लांट तो डेफिनेटली फिर मरेगा ही मरेगा, इसलिए थोड़ा सा ध्यान अपने प्लांट पर भी रखें। I hope दोस्तों अगर आज की ये टिप्स आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलती हूँ अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाय।